एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान हरी रहता था। एक दिन जब वह अपने खेत में खुदाई कर रहा था तो उसे मिट्टी में गहरा दबा हुआ एक पुराना, जंग लगा हुआ बर्तन मिला। हरी निराश हो गया क्योंकि वह कुछ कीमती चीज पाने की उम्मीद कर रहा था, लेकिन फिर भी वो बर्तन को अपने घर ले आया। घर पहुंचकर हरी ने अनजाने में अपना कुदाल उस बर्तन में रख दिया और अंदर जाकर आराम करने लगा। थोड़ी देर बाद जब वो वापस आया तो उसने देखा कि बर्तन में अब एक के बजाय दो कुदालें थीं। हरी हैरान रह गया और समझ गया कि यह बर्तन जादुई है, यह उसमें रखी गई किसी भी चीज को दोगुना कर सकता है। खुशी से उत्साहित होकर हरी ने बर्तन के साथ प्रयोग करना शुरू कर दिया। उसने एक सेब डाला और उसमें से दो सेब निकले। उसने कुछ सिक्के डाले और वो ढेर दोगुना बड़ा हो गया। जादुई बर्तन ने हरी की हर चीज को दो गुना कर दिया और जल्दी ही हरी बहुत धनी हो गया। जादुई बर्तन की खबर पूरे गांव में फैल गई। हर कोई हरी का खजाना देखना चाहता था और उसकी नई संपत्ति का राज जानना चाहता था। हरी का एक लालची पड़ोसी रामू भी यह सुनकर बर्तन को हासिल करने के लिए उत्सुक हो गया। एक रात रामू चोरी छिपे हरी के घर में घुस गया ताकि वो बर्तन चुरा सके। लेकिन जैसे ही वो उसे पकड़ने की कोशिश कर रहा था, वो ठोकर खाकर बर्तन में गिर गया। पलक झपकते ही वहां दो रामू खड़े हो गए, दोनों ही घबराए और हैरान। हरी आवाज सुनकर जाग गया और रामू को रंगे हाथों पकड़ लिया। उसने देखा कि क्या हुआ है और कहा, इस जादुई बर्तन ने मुझे काफी कुछ दे दिया है। मैं नहीं चाहता कि लालच सब कुछ बर्बाद कर दे। हरी ने फैसला किया कि वो बर्तन को वापस वहीं दफन कर देगा जहां से उसे मिला था, ताकि यह और मुसीबत न लाए। रामू शर्मिंदा और अब दोगुना हो गया। उसने लालच का सबक सीखा। हरी अपने साधारण जीवन में लौट आया, अपनी स्थिति से खुश था और रामू को अपने जैसे एक और के साथ रहना पड़ा, जिससे उसे हमेशा अपने कर्मों का खामियाजा याद रहे। कहानी की सीख: लालच मुसीबत को न्योता देता है और जो आपके पास है उसी में खुश रहना ही सच्ची खुशी है। हमें संतुष्ट रहना चाहिए और लालच को अपने फैसलों पर हावी नहीं होने देना चाहिए।